दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल VIRAT PREDICTION में। मैं हूं आपका दोस्त विराट, आप देख रहे हैं VIRAT PREDICTION। बात करेंगे हम आज खेले जाने वाले मुकाबले की, जो खेला जाएगा PERTH SCORCHER VS ADELAIDE STRIKERS के बीच में। लास्ट मैच अभी इसका एक दिन पहले हुआ था और मैंने आपको बताया था कि टॉस विनर जो रहने वाला है उस मैच के अंदर एडिलेड रहने वाला है और मैच का विनर पर्थ रहने वाला है। वीडियो पड़ी हुई है यूट्यूब पे, जाके देख सकते हैं। अब अगर बात करें हम इस मुकाबले की, बहुत जल्दी इनका जो मुकाबला है वो रिपीट कर दिया है। और बिग बैश के अंदर ऐसे ही होता है, बहुत जल्दी जल्दी मुकाबले रिपीट हो जाते हैं। आईपीएल की तरह नहीं होता है कि पहले एक एक मुकाबले सारी टीम के हो गए, उसके बाद फिर बाद में एक एक मुकाबले कराए जाए। बात करें इस मैच की तो खेला जाएगा पर्थ और एडिलेड के बीच में 5 जनवरी 2024 को, और एडिलेड के इस ग्राउंड में मैच खेला जाएगा। लास्ट मैच पर्थ के होम ग्राउंड में खेला गया था, ये मैच एडिलेड के होम ग्राउंड में खेला जाएगा। Nine seven double one six five nine five four nine. सबसे पहले तो जिन लोगों ने अभी तक हमारा नंबर सेव नहीं किया है, चैनल हमारे नंबर को सेव कीजिए। अगर आप किसी भी मैच की कंफर्म विनिंग रिपोर्ट चाहते हैं, जैसे I P L, B B L, C P L, T twenty international match, O D I international match, तो आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करके इनमें से किसी भी लीग के कंफर्म विनिंग रिपोर्ट के लिए। इसके अलावा हमारे चैनल को जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि जब आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखते हो तो आपके पास अपलोड वीडियो के नोटिफिकेशंस पहुंच जाते हैं और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होती है। चलिए पहले दोनों ही टीमों पे हम नज़र डाल लेते हैं। पर्थ की बात करें तो पर्थ में आपको मिलेंगे टॉप ऑर्डर में जैक क्रॉली, उनका साथ देंगे सैम वाइटमैन। उसके बाद 3 नंबर पर आरोन हार्डी, 4 नंबर जॉश इंग्लिस, उसके बाद Larry Evans, Cooper Connolly, Ashton Agar. तो यहाँ तक इनके पास 7 नंबर तक इनके पास बैटिंग ऑप्शंस नज़र आते हैं, इंक्लूडिंग ऑलराउंडर। ये इनके पास बैटिंग है, तो काफ़ी डेप्थ है बैटिंग में पर्थ की। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो मिडिल ऑर्डर बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहा है, बहुत अच्छी फॉर्म में मिडिल ऑर्डर चल रहा है। इससे अच्छी अच्छी फॉर्म शायद ही किसी टीम के मिडिल ऑर्डर की होगी। अगर ऊपर के दो बैट्समैन जल्दी भी आउट हो जाते हैं तब भी ये टीम 190, 200 ऐसे ही मार देती है। बॉलिंग की बात करें तो नंबर 1 बॉलिंग पर्थ के पास है, मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको बताया था। Jhye Richardson, Andrew Tye, Jason Behrendorff और लेंस मॉरिस इनके फास्टर हैं। एस्टन अगर इनके पास स्पिन का ऑप्शन है और आरोन हार्डी भी बॉलिंग का ऑप्शन देते हैं मीडियम फास्ट का। तो एक प्रॉपर बैलेंस टीम जिसको कहते हैं वो टीम पर्थ बीबीएल के अंदर है। एडिलेड पर नज़र डालें, Matthew Short, Darcy Short open करेंगे। डार्सी शॉर्ट कुछ अच्छी फॉर्म में नहीं चल रहे हैं। मैथ्यू शॉर्ट अच्छे बल्लेबाज हैं, अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, अच्छा स्कोर कर रहे हैं। उसके बाद क्रिस लिन इनफॉर्म बैट्समैन है। उसके बाद क्रिस लिन के बाद जो उनका नंबर आता है वो आता है एडम होस। अच्छा बैट्समैन है लेकिन अभी तक कुछ अच्छा फॉर्म नहीं दिखा पाया है, अपनी टीम के लिए कुछ अच्छे रन्स नहीं कर पाया है। उसके बाद थॉमस कैली लास्ट मुकाबला खेला था, 21 बॉल में 29 रन की पारी खेली थी, एक बड़ा स्कोर चेस करते टाइम।
तो ये भी अच्छा बैट्समैन है। जेमी ओवरटन ऑलराउंडर में आता है, बैटिंग में बीस पच्चीस रन का कंट्रीब्यूशन देगा और बॉलिंग भी ठीक ठाक करके देगा। उसके बाद जेम्स विलेज, हेनरी निलेसन दस में से एक मैच में रन करने वाले ये बैट्समैन है। तो बैटिंग नंबर्स काफ़ी हैं लेकिन इनफॉर्म बैट्समैन इनके पास कम है। उसके बाद Henry Thornton, David Payne fast bowler करेंगे और कैमरू बॉय से आपको स्पिन बॉलिंग में मिलेंगे। तो एडिलेड की टीम में भी बैटिंग नंबर्स तो काफ़ी ज़्यादा हैं लेकिन इनफॉर्म बैटर नहीं है। लास्ट मुकाबला भी हमने देखा कि 211 बनाया था पर्थ ने और 170 के अराउंड ऑल आउट हो गई थी एडिलेड, जबकि एडिलेड की स्टार्ट पर्थ के मुकाबले ज़्यादा अच्छी हुई थी, लास्ट में रन नहीं कर पाई। पर्थ की स्टार्ट ख़राब हुई थी, ऊपर के दो बैट्समैन ने कुछ अच्छा अच्छा रन नहीं किया था, लेकिन नीचे के तीनों बैट्समैन ने बहुत अच्छे रन किए और 210 211 का स्कोर लगाया। तो on paper Perth definitely strong नज़र आती है एडिलेड से। अब बात करें टॉप बैटर टॉप बॉलर की, जो लोग फैंटेसी इलेवन की टीम बनाते हैं, ड्रीम इलेवन की टीम बनाते हैं, उनके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इनफॉर्म बैटर्स को वो अपनी टीम के अंदर डालें। बात करें पहले बैटर्स की, तो बैटर में आपको मिलेंगे पर्थ की आरोन हार्डी, जॉस इंग्लिस और लैरू इवंस। ये आपको तीन अच्छे बैटर हैं जो आपको बैक टू बैक रन कर रहे हैं, इनफॉर्म चल रहे हैं और अच्छा इनिंग आपको कल खेलते दिख सकते हैं। उसके अलावा फिर एस्टोन अगर स्पिन बॉलिंग करते दिखाई देंगे और बैटिंग में भी ये जब इसका दिन होता है अच्छे रन करके आपको देता है। उसके बाद जे रिचर्डसन, लेंस मॉरिस और जेसन वेरेंडॉफ आपको अच्छा फास्ट अटैक में दिखेंगे। एडिलेड की तरफ से बैटिंग में आपको मैथ्यू शॉर्ट के रन मिलेंगे कल, एडम हॉस के रन मिलेंगे, जेमी ओवरटन भी 20-25 रन का कंट्रीब्यूशन देके जाएगा। क्रिस लिन कल एडिलेड के अंदर अच्छा रन कर सकता है क्योंकि होम ग्राउंड है एडिलेड का और बैटिंग विकेट होता है, क्रिस लिन पसंद करता है बैटिंग विकेट्स को। उसके बाद बॉलिंग में हेनरी थॉर्टन, डेविड पेन और कैमरून बॉय से आपको विकेट लेते दिखाई देंगे, अच्छी बॉलिंग करते दिखाई देने वाले हैं। बात करें ग्राउंड की, तो मैच जो खेला जाएगा दोस्तों वो खेला जाएगा एडिलेड में। एडिलेड ओवल में ये मैच खेला जाएगा। यहाँ पर टोटल इकहत्तर मैच खेले जा चुके हैं बीबीएल के, जिसमें से इकतालीस बार पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है तो तीस बार बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीमों ने मुकाबले जीते हैं। एक सौ सड़सठ यहाँ का एवरेज स्कोर है और 232 इस ग्राउंड पे हाईएस्ट स्कोर बनाया है जो कि सिडनी थंडर ने बनाया है। 87 run lowest score home team के नाम है, एडिलेड के नाम है। स्कोरिंग पैटर्न पे अगर नज़र डालेंगे तो 150 से नीचे का स्कोर 17 बार लगा है, 150 से 170 19 बार, 170 से 224 बार और 200 से ऊपर 11 बार। यानी कि अगर आप देखेंगे इकहत्तर मैचों में से लगभग लगभग 35 बार मुकाबले 170 से ऊपर के गए हैं। तो इस ग्राउंड पे अच्छा बैटिंग को हेल्प मिलती है।
अब बात करें अगर दोनों ही टीमों की फॉर्म की तो पर्थ लास्ट के 10 मुकाबलों में 9 मुकाबले जीती है, यानी कि पर्थ बहुत बेहतरीन फॉर्म में चल रही है। एडिलेड लास्ट 10 में से सिर्फ 2 मुकाबले जीती है और बहुत ज़्यादा घटिया, बहुत ज़्यादा बुरी फॉर्म में एडिलेड परफॉर्म कर रही है। एक सौ पैंसठ रन पर्थ का एवरेज स्कोर है तो एडिलेड का एवरेज स्कोर 160 रन है। इनके एवरेज स्कोर में भी एडिलेड की टीम ऊपर नज़र आती है। बात करें दोनों ही टीमों के लास्ट 5 मुकाबलों की तो एडिलेड अपने 5 मुकाबलों में 1, 2, 3, 4, 4 मुकाबले हारी है और सिर्फ एक मुकाबला जीती है। एडिलेड अपने लास्ट 5 में से सिर्फ एक मुकाबला जीती है। और पर्थ की बात करें तो Perth 1, 2, 3, 4, 5, 5 बाई 5 मुकाबले पर्थ अपने विन करके आई है 100% एक्यूरेसी के साथ। तो पर्थ की टीम बहुत अच्छी फॉर्म में चल रही है। बात करें हेड टू हेड मुकाबलों की तो दोनों ही टीमें 22 बार आमने सामने आई हैं, जिसमें से पर्थ ने 12 बार मुकाबला जीता है तो एडिलेड ने 10 बार मुकाबला जीता है। पर्थ ने 6 बार मुकाबले पहले बल्लेबाजी करते हुए जीते हैं और 6 बार मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करते हुए जीते हैं। वहीं एडिलेड की बात करें तो एडिलेड ने 4 बार मुकाबले बल्लेबाजी करते हुए पहले जीते हैं और 6 बार बाद में बल्लेबाजी करते हुए जीते हैं। एवरेज स्कोर की बात करें पहले बल्लेबाजी करते हुए तो पर्थ का एवरेज स्कोर 170 के अराउंड देखा गया है जब भी ये दोनों टीमें आमने सामने आई हैं तब। और एडिलेड का जो एवरेज स्कोर है पहले बल्लेबाजी करते हुए वो 145 का देखने को मिला है। बाद में बैटिंग करते हुए एवरेज स्कोर 135 है पर्थ का और 148 है एडिलेड का, यानी कि पर्थ जब चेस करने आती है तो उसका एवरेज स्कोर कम है। उसका एक सबसे बड़ा रीज़न ये है कि पर्थ की बॉलिंग इतनी अच्छी है कि वो सामने वाली टीम को कम स्कोर्स पे रोक लेती है। अब ये देखिए कि पहले बल्लेबाजी करते हुए 145 रन का एवरेज स्कोर है एडिलेड का, यानी कि जब उसको कम रन पे वो रोक लेगी और उसको चेस करने के लिए भी जाएगी तो 6 मुकाबले चेस किए हैं और 6 मुकाबले हारी भी है, तो एवरेज स्कोर 135 निकलता है। बट पर्थ पहले खेलते हुए ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करती है एडिलेड के सामने। लास्ट 10 मुकाबलों में पर्थ ने 9 मुकाबले जीते हैं एडिलेड से और एडिलेड सिर्फ एक मुकाबला जीती है। 2020 से 2023 आ गया है, एडिलेड एक बार भी अपना मुकाबला नहीं जीती है पर्थ के सामने। अब बात करें मैच विनर की, टॉस विनर की। देखिए कल के मैच में जो मुझको लगता है जो टॉस का विनर होने वाला है, टॉस जाने वाला है पर्थ के फेवर में। और अगर हम बात करें मैच की कि कौन सी टीम जीतेगी मैच, तो फर्स्ट बैट जो भी टीम कल फर्स्ट बैट पे आएगी डेफिनेटली वो मैच विनर होने वाली है। फर्स्ट बैट विनर होगा। और अगर फर्स्ट बैट पे पर्थ आती है तो डेफिनेटली पर्थ विनर है, लेकिन फर्स्ट बैट पे अगर एडिलेड आती है तो कुछ डाउटफुल मैच हो सकता है। उसके लिए फाइनल प्रेडिक्शन मैं आपको दूंगा nine seven double one six five nine five four nine पे।
फाइनल प्रेडिक्शन आपको मिलेगी हमारे Whatsapp पे। जल्दी जल्दी हमारे Whatsapp को नंबर को सेव कर लीजिए, जुड़ जाइए हमारे साथ और हमारे Telegram को ज्वाइन कर लो, लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। Telegram पे भी हम आपको प्रॉपर अपडेट देते हैं, हर मैच की, टॉस की, सब कुछ अपडेट देते हैं। तो Telegram को ज्वाइन जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching, take care.